बीहड याने उबर खाबर जमीन जहां दूर दूर तक हर्याली का कोई नामों निशा नहीं होता और चंबल के बीहड तो बरसों डकैतों की शरंड स्थरी रहे लेकिन अब यही बीहड आत्म नर्भर भारत की कहानी गर रहा है भिंड जिले के अटेर तहसील के एक किसान ने बेकार पड़ी बीहड भूमी को नकेवल समतल कर उबजाओ बनाया बलके खुद के साथ साथ दूसरों को भी आर्थिक रूप से आत्मन नर्भर बना रहे हैं दुलहागन गाओं के किसान विश्णु शर्मा के पास बीहड भूमी थी जिस पर कोई भी फसल न होने से वे आर्थिक रूप से परिशान थे पांच साल पहले उन्होंने इसके समतली करण का काम शुरू किया और आज वे दस बीघा समतल उबजाओ जमीन के मालिक हैं और उन्हें सालाना च्छे लाक रुपे तक की आए हो रही है भीड के जमीन खरीदने के बाद सबसे पहले मैंने उसको उपजाओ बनाया और परमपरागत खेती के साथ साथ मैंने अपने पूरे खेती में सरसों गेहूं बाजरा तिल अरहर मूं की फसल के साथ साथ हमने बागवानी का प्रयोग किया पहली साल में करीब करीब साड़े चार सो पेड अमरूद के करीब करीब सत्तर हजार रुपय का अमरूद यहां लोकल भिंड और आसपास के मार्केट में सेल किया है और साथी कुछ पपीते के भी पेड लगाये थे उनसे भी काफी अच्छा मुनाफ़ा मिला है किसी ने सच कहा है अगर अरादा मजबूत हो तो चटान काट कर पानी निकाला जा सकता है विश्णु शर्मा ने बीहड को हरा भरा कर अपने बुलंद होसलों का परिचय दिया है और सभी के लिए बन गए है एक मिसाल भिंड से अनल शर्मा के साथ समाचार कक्ष से मैं सैयुका बैनर जी